बहुत सारे लोग अपनी टाइमिंग को लेकर परेशान रहते हैं। वो जैसे ही अपनी बीवी के पास जाते हैं तो ज़्यादा देर वहाँ पर रुक नहीं पाते, अपने वीर्य को नहीं रोक पाते, जल्दी ही उनका वीर्यपात यानी वीर्य निकल जाता है, टाइमिंग नहीं बन पा रही है, रुकावट की कमी है। और बहुत ऐसे लोग होते हैं जिनका वीर्य पतला हो गया है, उन्हें शीघ्र पतन की दिक्कत है, यानी कि एक मिनट से भी पहले डिस्चार्ज हो जाना, इसको शीघ्र पतन प्रीमैच्योर इजेकुलेशन कहते हैं। तो जिन लोगों को इस तरह की दिक्कतें हो रही हैं और आज उनकी हालत ये है कि अगर वो वियाग्रा मैनफोर्स जैसी दवाइयों का इस्तेमाल ना करें तो दो चार मिनट भी अपनी बीवी को वक्त टाइम नहीं दे पा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप इस समस्या को पूरी तरह से ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं husainhealthcare चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, जिसमें पहली चीज़ है सतावर, ये आपको 50 ग्राम लेना है। उसके बाद है सफ़ेद मूसली, ये भी आपको 50 ग्राम ही लेना है। उसके बाद है रेग माही, ये भी आपको 50 ग्राम लेना है। उसके बाद है दालचीनी, ये भी आपको 50 ग्राम ही लेना है। ये चार चीज़ें हैं जो आपको मार्केट से पंसार के दुकान से लेनी है। ये रेग माही आपको हर जगह नहीं मिल पाएगी, तो ये आपको शहर के अंदर मिलेगी जो पुरानी पंसार की दुकानें होती हैं। ये चारों चीज़ें लेने के बाद आप पहले इनको सुखा लें और जब ये बिल्कुल सूख जाएं, खुश्क हो जाएं, फिर आप इन सभी का अलग-अलग बिल्कुल बारीक सफ़ूफ तैयार कर लें, चूरन बना लें और इन सभी के चूरन को एक डिब्बे के अंदर भरकर मिक्स कर कर रख दें। अब आपकी ये दवाई बनकर तैयार हो चुकी है। अब आपको इसका इस्तेमाल करना है दिन में दो बार। इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आधा चम्मच सुबह खाइए नाश्ते से पहले हल्के गर्म दूध के साथ, और आधा चम्मच शाम को खाइए खाना खाने के बाद हल्के गर्म दूध के साथ। रेगुलर आपको इस दवाई का इस्तेमाल करना है। जब लगकर आप दवाई को खाएंगे तो ये आपके वीर्य को बनाएगा, बढ़ाएगा, उसको गाढ़ा करेगा, आपके अंदर रुकावट को पैदा करेगा, शीघ्र पतन जैसी बीमारी को ठीक करेगा। क्योंकि दोस्तों, जब भी आप ज़्यादा हस्त मैथुन कर लेते हैं, मास्टरबेशन कर लेते हैं, उसकी वजह से आपका वीर्य पतला हो जाता है और आपके अंदर रुकावट नहीं बन पाती, यानी आपका जो वीर्य है वो जल्दी निकलने लगता है, आप उसको रोक नहीं पाते। तो शीघ्र पतन की बीमारी को ठीक कर कर आपकी टाइमिंग को, आपकी मर्दाना ताकत को बढ़ाएगा, जोश और इच्छा को बढ़ाने का काम करेगा और सेक्स से संबंधित मर्दाना कमजोरी से रिलेटेड जो भी समस्याएं, परेशानी आपको हो रही हैं, उन सबको पूरी तरह से ठीक करेगा। इस दवाई का इस्तेमाल करें। अगर कोई सवाल आपके मन में है तो कमेंट सेक्शन में हमको बताएं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।